बोपाल में भारती जंता पार्टी के प्रिदेश अधियक्षिवा सांसद विष्णू दत शर्माने गुरुवार को हिंदी भवन में युवा मोर्चा द्वारा योजित नव मतिदाता सम्मेलन में शामिल होकर सम्बोधित किया एवं प्रधान मंत्री मोदीची एवं पार्ट प्रभारी वस्तान सद विष्णू दुबे युवा मोर्चा के साथ प्रभारी आशिश दुबे युवा मोर्चा के रास्टी महामंत्री रोहित चुहल प्रदेश मीडिया प्रभारी आशिश अगरवाल मंचा सीन थे दुनिया के सरवाजेग लोगप्री नेता मानी नरेंद मोदीजी ने भारत के आज करोड़ों नममद्दाताओं को नमो नममद्दाता सम्मिरन्द में आज संबाद किया है और मानी प्रधान मंत्री जी ने कहा है कि नए भारत के निर्माण में नए भारत के नवोतकर्स में देश के इन नोजवानों की सब्से महत्यपुन भूमिका है नए आईडियाज, नए इनोवेशन्स, नई सोच के साथ, मनि प्रधान मंत्री जी ने देश के युवाओं को आभन किया है का आप आईए, भारती जन्ता पार्टी के आगामी आने बाले 2024 के लोग सबह में, हमारे संकल पत्र के लिए भी नौजवान अपने आईडियाज, उनके सुझाब, उन पर हम बैठ करके युवाओं के साथ संबाद भी करेंगे, और उनमें से आईए सुझाबों को खास तोर पर युवाओं के बारे में भी, देश के बारे में भी, हम क्या भूमिका निभाएं ये आज मानी प्रधान मंतरी जी ने आभान किया है, मैं भी मध्यप्रदेश के वाओं से आभान करता हूँ, कि आप दोजार चौबीस के आने बाले लोकसवा के चुनाव की दरस्टी से नमोयप पर, भारती जनता पार्टी के हमारे संगठन एप पर, आप आकर के भारती ज संबाद मानी प्रद्धान मंतरी ने किया है, यही नए भारत का निरमाण है, जो मानी प्रधान मंतरी मोदीजी जी ने जोकार्दी जानता पार्टी अगामी आने बारे चौनाव के दरस्टी से, गाउं चलो अभियान हर नेता भारती जंता पार्टी का हर कार्यकरता 48 गंटे उसे अपने एक गाउं में 24 गंटे उसको एक गाउं के अंदर रहना है तिसलिए सब के चाहे माननी मुक्यमंद्री हो चाहे प्रदेश अध्यक्ष हो या कैबिनेट के मंत्री हो या सामानी कारे करता है सभी कारे करता गाउं में 24 गंटे रहेंगे एक रात हुआं रुकेंगे लोगों से संबाद करेंगे बिलेंगे तो गाउं चलो अभियान आज हमारी बैठक है उसके ब्यापक तयारी करेंगे तो इस प्रकार से भारती जंता पार्टी आगामी आने वाले लोग्स्वा चुनाव की दरस्टी से अपनी ब्यापक तयारियों में जुटी हैं संकल्प से बार्ति यंताती हर बूत पर 10% sector हमारा कैसे बढ़े इस संकल्प को लेखर के आगे बढ़ रहे देखिए दिग्वजय सिंग हो यां कॉंग्रेस के राहुल गांदी हो यह देश के अंदर अपना संगीत हो गए कॉंग्रेस अपना स्थित हो रही है तो केवल भ्रम जूट चल कपट कैसे किया जाए यही दिग्वजय सिंगी का चरित्र है तो इस प्रकार की अरे इबीम इस इलेक्शन कमीसन संब्यधानिक संस्ता और अपको यह हो सन नहीं कि संब्यधानिक संस्ताओं पर और आपको इतना ही है तो इलेक्शन कमी सन ने बुला यह जाना आपको जूट बोलना है अनर्गल आरोप लगाना है किसी भी विवस्था पर आप तो कुल मिला करके असंतस्ट रूपी ही है इसलिए आपको कुछ बचा नहीं है तो चाहे वो राहुल गांदी हो जैने सेंस नहीं है या दिग्वजय सींग हो जैने सरम नहीं इसलिए ऐसे लोग हैं जो दिनबर जूट बोलेंगे लेकिन देश की जनता आज मानी प्रधान मंत्री मोजी जी के नितरतों में केबल भारत नहीं दुनिया आज गौर्मानवित है और दुनिया को एसास हो रहा है कि नए भारत का अभ्योदय हो रहा है नए भारत का नव निर सबी संविलित हो विगिया सिंगी भी संविलित हो